दोस्तों Electric व्हीकल्स के अंदर भी हम कंफ्यूज रहते हैं कि हमें Electric Scooter लेना चाहिए या Electric Bike लेनी चाहिए, क्योंकि Scooter की बात कर लें तो वहाँ पर हमें स्पेस तो अच्छा मिल जाता है यूटिलिटी के हिसाब से, बट वहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं मिलती। छोटे टायर होने की वजह से कॉर्नर्स पर काफ़ी रिस्क रहता है और रूरल एरिया में ड्राइव करने में काफ़ी दिक्कत आती है। वहीं पर बात कर लेते हैं Electric Bike की, तो वहाँ पर आपको स्टेबिलिटी तो मिल जाएगी बट चार्जर तक रखने के लिए स्पेस नहीं रहेगा, अलग से बैग कैरी करना पड़ेगा उसके लिए। तो दोस्तों आपके लिए लेके आऊँ एक ऐसी गाड़ी का वीडियो जिसके अंदर आपको Bike की स्टेबिलिटी मिल जाएगी और Scooter जितना स्पेस मिल जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kamlesh Bhadana और आपका स्वागत है आज के नए वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Okinawa की तरफ से आने वाले एक Scooter की जिसका नाम है okhi 90। कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं इसकी वारंटी का, इसकी प्राइस का, टॉप स्पीड का, रेंज का, बैटरी कौन सी मिलने वाली है, रजिस्ट्रेशन की जरूरत है या नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत है या नहीं है, सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। बट सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी कीज़ की। तो कुछ अलग ही डिजाइन की इसकी चाबियां देखने को मिल जाएंगी, आप देख सकते हैं कुछ ऐसी डिजाइन की है। और इसके पास में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो रिमोट मिल जाएंगे, इसके अंदर आपको दो बटन मिल जाएंगे, एक से आप कीलेस ड्राइव कर सकते हैं और दूसरे वाले से आप इसको लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप इसको कीलेस ड्राइव कर सकते हैं। अगर आपके पास चाबी रखी हुई है पॉकेट में, उसके बाद भी आप अनलॉक करके इस Scooter को ड्राइव कर सकते हैं। दोस्तों जब मैंने पहली बार इसका इग्निशन स्विच देखा तो मैं खुद कंफ्यूज हो गया कि ये कार है या Scooter है। बिल्कुल आपको कार जैसी फीलिंग आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको रिंग लाइट मिल जाएगी इसके चारों तरफ और एकदम कार की जैसे ये ऑपरेट होता है। दोस्तों अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता ही होगा कि सबसे पहले हम फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर आपको Okinawa के लोगों से इंस्पायर्ड एलईडी लाइट मिलने वाली है, फुल्ली एलईडी लाइट रहेगी। विजिबिलिटी की बात कर ले तो काफी अच्छी विजिबिलिटी इसकी रहेगी। हेडलाइट के जस्ट नीचे आपको क्रोम की एक स्ट्रिप मिल जाएगी। क्वालिटी वाइज देख लें या फिर डिजाइन वाइज देख लें, दोनों ही तरीके से बहुत अच्छी लगेगी ये। कलर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप जो वीडियो में व्हाइट कलर देख रहे हैं, इसके अलावा तीन कलर और मिलेंगे जिसके अंदर रेड, ग्रे और ब्लू रहेगा। हेडलाइट के पास में आपको डीआरएल्स मिल जाएंगे जो कि फुल्ली एलईडी में है। दोनों तरफ आपको मिल जाएंगे, डिजाइन वाइज काफी अच्छे लगते हैं ये। इन दोनों के बीच में आपको Okinawa का लोगो मिल जाएगा। दोस्तों फ्रंट साइड में आपको सारा सेटअप एलईडी के अंदर मिलने वाला है। इवन जो इसके टर्न इंडिकेटर हैं वो भी आपको एलईडी के अंदर मिलेंगे। और जिस तरीके से हेडलाइट के पास में स्ट्रिप थी क्रोम की, उसी तरीके से आपको यहाँ पर टर्न इंडिकेटर के पास में भी स्ट्रिप मिल जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लेफ्ट इंडिकेटर से लेकर राइट इंडिकेटर तक पूरी की पूरी क्रोम की स्ट्रिप मिल जाती है। बट ये प्रॉपर आपको विजिबल नहीं होगी क्योंकि इसके जस्ट ऊपर की तरफ आपको इसके नंबर प्लेट मिल जाएगी। फ्रंट मडगार्ड प्लास्टिक के अंदर दिया गया है। यहाँ पर आपको कुछ कर्व्स मिल जाएंगे जो डिजाइन के लिए और मजबूती के लिए दोनों ही अच्छे हैं। यहाँ पर आपको Okinawa की ब्रांडिंग मिल जाएगी। बात कर लेते हैं फ्रंट सस्पेंशन की, तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं। 16 इंच की व्हील रिम मिलने वाली है एलॉय के अंदर। टायर की बात कर ले तो एमआरएफ का आपको टायर मिल जाएगा। फ्रंट टायर और रियर टायर दोनों की साइज अलग अलग है। फ्रंट साइड में पीछे के मुकाबले थोड़ा पतला टायर दिया गया है जिसकी साइज होने वाली है हंड्रेड बाई एटी की। दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर दोनों ही तरफ ट्यूबलेस टायर मिलेंगे। 16 इंच की बड़ी व्हील रिम मिल जाएगी, तो आप इसको रूरल एरिया के अंदर भी आराम से चला सकते हैं। ब्रेकिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको ई एबीएस मिलेगा रीजनरेटिव ब्रेकिंग के साथ में। फ्रंट और रियर साइड दोनों तरफ आपको डिस्क प्लेट मिलेगी इसमें। तो दोस्तों यहाँ पर हमने फ्रंट प्रोफाइल कवर कर ली है। अब चलते हैं इसकी राइट साइड प्रोफाइल की तरफ। मैक्सिमम चीजें हम कवर कर रहे हैं, बट फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट में लिख देना, मैं उसका रिवर्ट कर दूंगा।
तो दोस्तों ये है आपके सामने okhi 90 की राइट साइड प्रोफाइल। इसके अंदर आप नीचे नीचे देखेंगे टायर और सस्पेंशन तक तो आपको ये एकदम Bike की तरह लगेगी। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा सेटअप Scooter के जैसे दिखेगा। स्पेस की बात करेंगे तो यहाँ पर जो फुटबोर्ड दिया गया है उसके ऊपर आपको ठीक ठाक स्पेस मिल जाएगा। फ्लैट सरफेस है यहाँ पर और एक अच्छी सी मैटिंग दी गई है। मैटिंग की क्वालिटी आप देख सकते हैं, आपको कलर्ड दी गई है और फ्लैट होने की वजह से यहाँ पर आप कंफर्टेबली अपने पैर भी रख सकते हैं। बच्चे को खड़ा करना हो तो वो भी यहाँ पर हो सकता है, सामान वगैरह रखना हो तो वो भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। अब मार्केट में हल्का फुल्का सामान खरीदने जाते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर हुक मिल जाएगा। एक नहीं दो दो मिलेंगे, कई Scooter में आपको एक भी नहीं मिलता, बट यहाँ पर okhi 90 में आपको दो दो हुक दिए गए हैं। इजी फोल्डेबल है तो यहाँ पर स्पेस भी नहीं लेंगे ये। दोस्तों सीट की बात कर लें तो आप मेरी छोड़ो, आप खुद की बताओ कि आपने इतनी कंफर्टेबल सीट, इतनी बड़ी सीट किसी Scooter में देखी है क्या? अगर आपने देखी है तो कमेंट में जरूर बताना मुझे। स्पेशली इसकी सीट को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि Electric Scooter तो छोड़िए, कहीं पेट्रोल Scooter भी बीट नहीं कर पाएंगे इसको। सीट के जस्ट पीछे आपको मेटल का ग्रिप हैंडल मिल जाएगा। यहाँ पर आप टॉप बॉक्स लगाना चाहें या फिर कोई सामान बांधना चाहें वो आप यहाँ पर बांध सकते हैं। पीछे के टेल लाइट से लेके सीट के पास पास में आप देखेंगे यहाँ पर स्ट्रिप दी गई है क्रोम की, तो क्रोम का आपको जगह जगह यहाँ पर ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा फ्रंट से लेकर रियर साइड तक। यहाँ पर आपको okhi 90 की ब्लैक फिनिश में थ्री डी बेजिंग देखने को मिल जाएगी। व्हाइट कलर में Scooter है और ब्लैक कलर में स्टिकरिंग है, तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन कह सकते हैं इसको। पिलियन राइडर के लिए यहाँ पर आपको फुटरेस्ट मिल जाएंगे जिनको आप इजीली फोल्ड और अनफोल्ड कर सकते हैं। पीछे की तरफ जो स्विंग आर्म है वो आपको ड्यूल टोन में मिलेगी, ब्लैक और सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। रियर सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको ड्यूल कोल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं जो इजीली एडजस्टेबल हैं। अगर ब्रेकिंग की बात करें तो जैसे फ्रंट साइड में डिस्क प्लेट थी वैसे ही आपको रियर साइड में भी डिस्क प्लेट मिल जाएगी। टायर की बात कर ले तो फ्रंट की जैसे रियर साइड में भी एमआरएफ का टायर मिलेगा जो कि ट्यूबलेस होने वाला है, बट यहाँ पर आपको साइज डिफरेंस जरूर मिलेगा। फ्रंट साइड में आपको हंड्रेड बाई एटी का था, जबकि पीछे आपको वन ट्वेंटी बाई एटी का मिलेगा। टायर की चौड़ाई ज्यादा रहेगी पीछे की तरफ, बट व्हील रिम आपको 16 इंच की मिलेगी जैसे फ्रंट में मिली थी। अब बात करेंगे टेल लैंप की, तो यहाँ पर आपको कंबाइंड टेल लैंप मिल जाएगा। इसी के अंदर आपको ब्रेक लाइट मिलेगी, इसी के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाएंगे। सारा सब कुछ सेटअप आपको एलईडी के अंदर मिलने वाला है। इवन आपको नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर जो नंबर प्लेट की लाइट है वो भी एलईडी के अंदर मिलने वाली है। इसके जस्ट नीचे नंबर प्लेट लगाने के लिए जगह है, तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर आपको हेलोजन बल्ब ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। दीवार पर आप जो देख रहे हैं ये शोकेस है, इसको Okinawa ने बिल्कुल बीचों बीच काटा हुआ है बिल्ड क्वालिटी दिखाने के लिए। इसका भी वीडियो मिल जाएगा आपको चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों वॉक अराउंड में तीन साइड कवर कर चुके हैं, फाइनली आ जाते हैं लेफ्ट साइड की तरफ और देखते हैं वहां पर हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। अब दोस्तों ये है हाई स्पीड Electric व्हीकल, तो यहाँ पर आपको ड्राइविंग लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन दोनों की जरूरत पड़ने वाली है। लोडिंग कैपेसिटी भी आपको यहाँ पर 250 किलोग्राम की हो जाएगी, जो एक Electric टू व्हीलर के लिए एक अच्छा खासा डिजिट है। यूटिलिटी के हिसाब से आपको साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों मिल जाएंगे। आपने भी नोटिस किया होगा कि काफी बड़ी-बड़ी कंपनियां मार्केट में जो कॉस्ट कटिंग के हिसाब से मेन स्टैंड को हटा देती हैं, बट यहाँ पर आपको दोनों अवेलेबल हैं। लेफ्ट साइड में आपको बेल्ट कवर मिल जाएगा। जी हाँ, ये बेल्ट ड्राइवन व्हीकल है। इसके अंदर आपको मोटर मिल जाएगी 3000 800 वाट की, जो कि सेंटर्ड माउंटेड है। अब यहाँ पर आपको IP67 नहीं IP65 मिलती है रेटिंग, तो ये एक ड्रॉबैक बोल सकते हैं आप। ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 175 mm का मिलेगा, जो ज्यादा तो नहीं है बट एक ठीक ठाक बोल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं अंडर सीट स्पेस की, तो यहाँ पर जो मेन स्विच है वहीं से आप सीट को अनलॉक कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। इजी टू ऑपरेट है, कहीं अलग अलग जगह आपको चाबी लगाने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये है इसका बूट स्पेस बोल लो या अंडर सीट स्पेस बोल लो, 40 लीटर की कैपेसिटी के साथ में आता है। यहाँ पर आपको एक एलईडी लाइट मिल जाएगी नाइट यूटिलिटी के हिसाब से, कोई नाइट में आप सामान वगैरह निकालते हैं तो वहाँ पर ये काम करेगी अच्छा खासा। यहाँ पर एक यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, आपका कोई गैजेट है, मोबाइल है, उसको आप यहाँ से चार्ज कर सकते हैं। और ये सीट के नीचे है तो क्लाउड में भी है, कहीं पब्लिकली भी आप चार्ज कर रहे हैं तो सीट को लॉक कर सकते हैं, तो वहाँ से चोरी होने के चांसेस नहीं रहेंगे। दोस्तों ये है इसका चार्जर जो आता है मेटल बॉडी के साथ में। डिजाइन की बात कर लें, अगर साइज की बात कर लें तो काफ़ी कॉम्पैक्ट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये। स्पेसिफिकेशन की बात कर लें तो 0.2 वाट के साथ में आता है। इसके एक तरफ आपको इंडिकेशन लाइट्स वगैरह मिल जाएंगी जिससे आपको पता रहे कि कितनी बैटरी चार्ज हो चुकी है, कितनी खाली है। दूसरी तरफ कूलिंग के लिए फैन मिल जाएगा। चार्जर में जो आउटपुट का प्लग है वो भी मुझे थोड़ा सा यूनिक लगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं build quality wise, design wise कुछ अलग है। अब आप पूछेंगे इसको अटैच कहाँ करना है, तो यहाँ पर फुटबोर्ड के पास में आप कैप देखेंगे जिसको आप पुश लॉक और अनलॉक कर सकते हैं, इजी टू यूज है। दोस्तों चार्जिंग टाइम की बात करें तो इस चार्जर से ये 4 से 5 घंटे ले लेगा फुल चार्ज होने में। वहीं पर अगर आप Scooter को कनेक्ट कर रखें एक फास्ट चार्जर से तो वहां पर ये एक घंटे के अंदर 80% तक चार्ज हो जाएगा। बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको लिथियम आयन डिटेचेबल बैटरी मिलेगी, आप इसको निकाल कर चार्ज कर सकते हैं। अगर इसकी पावर फिगर की बात करें तो ये आपको 3.6 किलोवाट की बैटरी है। यहाँ पर आपकी लगभग लगभग साढ़े तीन यूनिट लगेगी इसको फुल चार्ज करने के लिए। 72 वोल्ट और 85 एम्पीयर के साथ में आती है ये। ये इसका बैटरी का कवर, बैटरी निकालते समय इसको हटाना पड़ेगा जो कि बहुत आसान है। इसकी भी बिल्ड क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाएगी, काफ़ी भारी बनाया गया है इसको। इस बैटरी से आपको मैक्सिमम रेंज मिल जाएगी 160 किलोमीटर पर चार्ज की। दोस्तों मैक्सिमम चीजें हमने कवर कर ली है, बट यहाँ पर हैंडल के पास में कुछ छूट रहा है। लेफ्ट साइड में आपको छोटा सा स्पेस मिल जाएगा, कोई जरूरी सामान हो वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। टूल बॉक्स रखा हुआ है फिलहाल तो यहाँ पर। लॉकिंग सिस्टम वगैरह कुछ है नहीं तो कीमती सामान तो आप यहाँ पर नहीं रख सकते। अब आ जाते हैं इसके राइट साइड में, जो इसका इग्निशन स्विच है उसको काफी यूनिक बनाया गया है। टॉप स्पीड की बात करें तो यहाँ पर आपको दो मोड मिलेंगे, इको और स्पोर्ट। सबसे पहले देख लेते हैं इको मोड के अंदर हमें क्या टॉप स्पीड मिलेगी। Scooter मेन स्टैंड के अंदर लगा हुआ है तो यहाँ पर थोड़ा बहुत फ्लैक्चुएट हो सकता है अगर आप इसको ऑन रोड चलाते हैं और मेन स्टैंड के ऊपर स्पीड देख रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम आपको 47 46 तक की स्पीड मिल जाएगी इको मोड के अंदर। अब इसको चेंज करते हैं स्पोर्ट मोड के अंदर और वहां पर हम देखेंगे कितना हमें डिफरेंस मिल जाएगा। यहाँ पर जो इसका स्पोर्ट मोड है वहां पर आपको मैक्सिमम स्पीड मिल जाएगी 89 तक की। इंस्ट्रूमेंट पैनल फुल्ली डिजिटल मिलेगा आपको। इसके अंदर आप बैटरी के percentage, trip, odometer reading, speedometer सब कुछ चेक कर सकते हैं। स्विचेस आपको अच्छी क्वालिटी के अंदर मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड में देखें तो हाई बीम, लो बीम के लिए, हॉर्न के लिए और टर्न इंडिकेटर के लिए स्विच मिलेगा। वहीं पर आप राइट साइड में जाएंगे तो वहां पर आपको यहाँ पर पार्किंग के लिए, हेडलाइट के लिए और मोड चेंज करने के लिए बटन मिल जाएगा। वारंटी की बात करें तो यहाँ पर आपको इसकी मोटर और बैटरी दोनों पर तीन साल की वारंटी मिलेगी।
फाइनली बात करेंगे इसकी प्राइसिंग की, तो यहाँ पर इसकी एक्स शोरूम प्राइस रहने वाली है एक लाख पिचहत्तर हज़ार आठ सौ छियासठ रुपये। अब इसके अंदर सब्सिडी कम होगी, वो फैम टू सब्सिडी जो होती है सेंट्रल सब्सिडी, वो रहेगी चौवन हज़ार रुपये की, और जो स्टेट सब्सिडी रहेगी वो रहेगी इसके अंदर ग्यारह हज़ार रुपये की। डायमेंशंस की बात करें तो यहाँ पर इसकी लेंथ रहेगी बाईस सौ बीस एम एम की, वहीं पर अगर इसकी विड्थ की बात करें तो वो रहेगी सात सौ दस एम एम में, और अगर इसकी हाइट की बात करें तो वो रहेगी ग्यारह सौ साठ एम एम की। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो okhi 90 के ऊपर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता हूं अगली वीडियो में। Take care and thanks for watching.